हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल EXAM91 पे। देखिए, ये हम लोग जो है मैथ का आज दूसरा प्रैक्टिस सेट कर रहे हैं, ठीक है। चलिए, और जो हम लोग अब रोज़ के रोज़ एक प्रैक्टिस सेट दे रहे हैं आपको मैथ का, तो आप लोग भी प्रैक्टिस सेट यहाँ से देखिए। उसके बाद आपको प्रैक्टिस सेट जो है PDF मिल जाता है आपको टेलीग्राम चैनल पे। आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से आपको PDF मिल जाएगी। और इस प्रैक्टिस सेट को आप लोग एक बार ज़रूर लगाइए। देखिए, मैं गारंटी ये नहीं लेता हूँ कि जो मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ यही आएंगे, बट हाँ, आपको प्रोसेस ऐसे ही मिलेगा और लगभग लगभग क्वेश्चन का पैटर्न भी ऐसे ही देखने को मिलेगा, ठीक है, Allahabad Highcourt में। तो आप लोग जो है इस सेट को, प्रैक्टिस सेट को यहाँ देखिए, उसके बाद में जो है आप इसको वहाँ से डाउनलोड करके और इसको दोबारा से अपने आप से ज़रूर लगाइए। चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है, यदि एक व्यक्ति तीन घंटे में दस दशमलव दो किलोमीटर की दूरी तय करता है तो पाँच घंटे में कितनी करेगा। तो पहले तीन घंटे का दे रखा, पहले इसका एक घंटा बना लेते हैं। एक घंटे से पाँच घंटा करेंगे तो सीधे पाँच पाँच गुना कर देंगे, आंसर आ जाएगा। तो देखो, तीन घंटे में कितनी जाता है, दस दशमलव पाँच किलोमीटर। तो इधर तीन, इधर जो है तीन से भाग दीजिए, एक घंटा बन जाएगा। इधर तीन से भाग दे दिया तो एक घंटा बन गया। इधर भी हम तीन से भाग दे देंगे तो इधर भी जो है एक घंटे में चली गई दूरी आ जाएगी। अब हमको चाहिए कितने की, पाँच किलो, पाँच घंटे की दूरी चाहिए। तो देखो, एक घंटे की दूरी ये थी और ये पाँच घंटे की हमको चाहिए, ठीक। तो देखो, तो देखो किलो आवर से आवर चले गए, तीन तिया नौ, तीन पचे पंद्रह, फिर एक सेकेंड, देखिए यहाँ पे ये तीन होना चाहिए था, सॉरी यहाँ पे, यहाँ पे दो होना चाहिए था, ये दो लिखा हुआ है सवाल में, देख मिस्टेक ये हो गई थी, ठीक है। चलिए, तो तीन तिया नौ, तीन चक्कू बारह, तो तीन दशमलव चार ये मिल जाएगा। तीन दशमलव चार की गुणा जो है पाँच से कर दीजिए, पाँच चक्कू बीस, पाँच तिया पंद्रह और दो सत्रह, सत्रह दशमलव जीरो किलोमीटर। तो हमको ये आंसर मिल गया कितना, सत्रह दशमलव जीरो किलोमीटर इसका आंसर मिल गया, ठीक है। चलिए भाई, तो इसका सत्रह किलोमीटर ये आंसर मिल जाएगा। अजय और नवल की आयु का अनुपात, ठीक है, तो अजय और नवल, ठीक है, इनकी आयु का अनुपात कितना दे रखा है, दो अनुपात तीन दे रखा है, ऊपर x नीचे भी x, ठीक। बारह वर्ष पश्चात यानी कि बारह साल बाद, तो दोनों में बारह बारह साल जोड़ दीजिए, ठीक है, का अनुपात कितना हो जाता है, ग्यारह बटे पंद्रह हो जाता है। तो इधर से ऐसे करके क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा, तो पंद्रह दूनी तीस एक्स हो जाएगा, बारह पंद्रह की गुणा एक सौ अस्सी हो जाती है, ग्यारह तिया तैंतीस हो जाएगा, तैंतीस एक्स प्लस ग्यारह बारह की गुणा एक सौ बत्तीस हो जाती है। देखो ये पंद्रह दूनी तीस था, ये तैंतीस था, तो तीस को इधर ट्रांसफ़र कर दीजिए, एक सौ बत्तीस को इधर लेके आइए, तो तीस जब उधर जाएगा तो हो जाएगा तैंतीस एक्स माइनस का तीस एक्स।
ठीक, is equal to एक सौ अस्सी माइनस का एक सौ बत्तीस, तो इधर बचेगा तीन एक्स, इधर बचेगा बावन एक्स, बावन बचेगा, तो तीन से इसको भाग दे देंगे तो तीन कितना बचेगा, दस में से, सॉरी बावन नहीं बचेगा, गलती देखिए जल्दबाजी में यही होता है, जीरो में से दो गया आठ बचेगा, और यहाँ पे बचा सत्रह, सत्रह में से तीन गया, सत्रह में से तेरह गया चार बचेगा, तीन से भाग देंगे तो सोलह तीन अड़तालीस, सोलह आ जाएगा। X की वैल्यू सोलह आ गई, कितना x की वैल्यू हमको सोलह मिल गई। पूछा क्या गया, नवल, नवल कौन था, नीचे वाला, नीचे वाला मतलब तीन, तो सोलह तीन अड़तालीस, तो नवल की आयु अड़तालीस हो गई। देखिए क्वेश्चन सरल हैं, बस ये है कि देखिए जैसे मैं चाहता हूँ कि वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ा ना हो तो इसलिए थोड़ी सी जल्दबाजी में गलतियाँ हो जाती हैं, बट आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, पेपर में इतना ज़्यादा टाइम है, आराम से करिएगा। चलो फिर लिखा हुआ है एक व्यक्ति अपने मित्र को 10% हानि पर एक कार बेचता है, तो 10% की हानि पे बेचता है, यानी कि उसने नब्बे रुपये में बेचा होगा, क्योंकि हर चीज़ हम लोग सौ रुपये मानते हैं, सौ की चीज़ मानी, उसको दस परसेंट की हानि पे बेचा तो यानी कि नब्बे में बेचा। यदि मित्र इसे बीस परसेंट लाभ पर चौवन सौ रुपये में बेचता है, तो यानी कि देखिए अब ये चौवन सौ रुपये पर जो है, चौवन हज़ार रुपये पे बीस परसेंट के लाभ पर, तो इसमें बीस परसेंट का लाभ शामिल है, इसको सौ परसेंट पे बना दीजिए, बीस इक्कम ए, बीस पंचे और बीस छंगा, तो छः इक्कम छः नेम चौवन, जीरो जीरो जीरो, तो नौ पचे पैंतालीस, यानी कि इसकी कीमत थी पैंतालीस हज़ार रुपये। तो कार का वास्तविक मूल्य क्या था, ठीक। एक व्यक्ति अपने मित्र को दस परसेंट की हानि कार पर हानि पर कार बेचता है, यदि मित्र इसे बीस परसेंट लाभ पर बेचता है, अच्छा मित्र ने इसे बीस परसेंट पे बेची थी, अब देखिए ये किसके बराबर हो जाएगा, ये नब्बे हज़ार के बराबर हो जाएगा, सॉरी नब्बे हज़ार नहीं नब्बे परसेंट के, क्योंकि पहले वाले मित्र ने उसको दस परसेंट की हानि पे बेची थी, तो इसको भी हमें सौ परसेंट पे बनाना पड़ेगा। तो देखो जीरो से जीरो, नौ इक्कम, नौ पचे पैंतालीस, ये पाँच हज़ार और एक जीरो और लग जाएगा तो ये पचास हज़ार, तो पचास हज़ार इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, पहले वाले ने दस परसेंट की हानि पे दूसरे दोस्त को जी, दूसरे दोस्त ने क्या किया, उसको बीस परसेंट के लाभ पे बेच दिया। बीस परसेंट के जो लाभ पे बेचा उस पर चौवन हज़ार रुपये पे बेचता है, तो चौवन हज़ार में बीस परसेंट शामिल था, उसका हमने सौ परसेंट बना लिया। अब जो सौ परसेंट रुपये बने हैं वो यानी कि पहले वाले दोस्त ने उसको नब्बे परसेंट पे बेचा था, तो वो नब्बे परसेंट के बराबर है, तो उसको सौ परसेंट बना लिया, सीधे आंसर आ गया। चलिए दो संख्याओं का योग उनतीस है, तो x, x plus Y बराबर हमको उनतीस दे रखा है, तथा इनके वर्गों का अंतर यानी कि x square minus y square बराबर वन फोर्टी फाइव दे रखा है। ठीक है, <coughs> तो संख्याओं के मध्य अंतर, तो देखिए ये लिखा ए स्क्वायर बी स्क्वायर, तो इसका क्या होता है, एक में एक, एक में होता है एक्स प्लस वाई, एक ब्रैकेट में एक्स माइनस वाई बराबर 145 दे रखा है, ठीक, इतना समझ में आ गया। अब देखो हमको x प्लस वाई की वैल्यू इधर दे रखी है 29, ये x माइनस वाई ऐसे ही रहेगा इक्वल टू 145। अब देखो जो चीज़ इधर गुणे में है वो बटे में आ जाएगी, तो इधर से इसको सीधे सीधे डिवाइड कर दीजिए तो उनतीस पचे होता है, ठीक है, उनतीस पचे, तो x माइनस वाई की वैल्यू हमको कितनी मिल गई, x माइनस वाई की वैल्यू मिल गई हमको 5, ठीक है। चलिए देखिए क्वेश्चन कठिन नहीं आते हैं, ठीक है, बस इनका थोड़ा सा पैटर्न थोड़ा सा कठिन आता है, तो वो चीज़ ध्यान देने वाली होती है, वो चीज़ ध्यान दीजिएगा। यदि किसी संख्या का 40% का 16% 8 है तो वह संख्या, तो देखो संख्या है x, x का 40%, इसका भी कितना 16% बराबर है कितना 8, तो आठ इक्कम आठ दूनी सोलह, दो इक्कम दो पचास। तो देखो अब ये जो 50 जो है इसका गुणा यहाँ पे 1 से हो जाएगा, तो यानी कि x गुणे चालीस बटे सौ बराबर पचास मिल गया। तो देखो ये जीरो से जीरो चला गया, ये दो दूना चार हो गया, दो पंचे जीरो हो गया, तो दो इक्कम दो हो गया, दो पच्चीस हो गया, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस आ जाएगा। देखिए 125 आपको ये आंसर मिल रहा है, ठीक है। देखिए बिल्कुल कठिन नहीं था, बस खाली थोड़ा सा ध्यान देना है कि किसके साथ किस चीज़ को क्या कह रहा है। पूरा क्वेश्चन का आंसर आपको एक बार में पढ़ने पे ही मिल जाता है। चलिए फिर अगला, एक वर्ष पहले पिता की आयु अपने पुत्र की आयु के से 4 गुनी थी। एक वर्ष पहले की बात कर रहा, तो देखो पिता के लिए पी कर लिया और पुत्र के लिए सन कर लिया, ठीक। एक वर्ष पहले पिता की आयु, तो एक वर्ष पहले लो पिता की आयु हो गई, अपने पुत्र की आयु की 4 गुनी थी, तो पुत्र को यहाँ से हटा दीजिए, पुत्र को कहाँ लेके जाएंगे, तो अपने पुत्र की आयु से, तो पुत्र भी तो, पुत्र क्या था एस, पुत्र भी तो एक साल पहले कम हो गया होगा, एक साल उसकी भी कम कर दी, 4 गुनी थी तो ये लीजिए 4 गुनी हो गई। 6 वर्ष पश्चात, तो देखो पिताजी की उम्र पी थी, इसमें 6 साल जोड़ दीजिए, तो बच्चे के भी जो लड़का होगा उसके भी उम्र में 2 साल जुड़ जाएगा, कितने 2 साल नहीं सॉरी 6 साल जुड़ जाएगा, 6 साल उधर जुड़ा है तो 6 साल इधर भी जुड़ेगा, ये लीजिए। फिर उसने क्या कहा, 6 वर्ष पश्चात पिता की आयु पुत्र की आयु के 2 गुनी से 9 अधिक, तो, तो इसको तो पहले 2 गुना कर दो और ये 9 अधिक कर दिया, तो पहले तो ऊपर वाले समीकरण को सॉल्व कर लेते हैं। ये हो जाएगा p minus one equal to four S minus का फोर, अब ये चीज़ इधर आ जाएगी p माइनस का four S equal to minus का फोर प्लस का वन, तो यानी कि p minus four S equal to कितना माइनस का 3 बचा, ये मिल गया, ठीक। चलिए बाकी सब चीज़ हटा देते हैं।
चलिए इतना सब कुछ हटा दिया। अब बचते हैं ये वाली चीज़ सॉल्व करते हैं। ये इक्वेशन नंबर वन ऐसे करके लिख ली हमने, ये इक्वेशन नंबर वन हो गई। अब ये क्या हो जाएगा, ये p <coughs> प्लस सिक्स हो जाएगा इज इक्वल टू यहाँ पे कितना हो जाएगा, two s plus twelve plus nine. तो देखो अब ये टू एस और बाकी सभी नंबर्स को एक तरफ रखो तो बारह नौ कितना हो जाता है, बारह और नौ हो जाता है इक्कीस, और इक्कीस में से जब इधर छः जाएगा तो पंद्रह बचेगा। ऐसे लिख सकते हैं p माइनस का टू एस इक्वल टू कितना था, बारह प्लस नौ माइनस का छः, तो कितना हो जाएगा p माइनस का टू एस इक्वल टू बारह नौ इक्कीस, इक्कीस में से छः गया पंद्रह, तो इतना बचा। अब देखो यहाँ पे भी p, यहाँ पे भी p, ठीक है। अब देखो सीधा यहाँ पे समीकरण लिखते हैं और सीधे इनको घटा देते हैं, एक की वैल्यू मिल जाएगी। तो देखो p माइनस का टू एस इक्वल टू फिफ्टीन, ठीक। चलो भाई इनको क्या करते हैं, घटा दो। चलिए ये तो कट गया, ऊपर प्लस का नीचे माइनस, ऊपर वाला माइनस का नीचे प्लस का, तो चार में से दो गया, दो बचेगा, दो एस, और बड़ा चार है तो इसलिए चार का साइन आ जाएगा। ऊपर भी प्लस का नीचे भी प्लस का, तो कितना आ जाएगा पंद्रह तीन अठारह, तो दो एक कम दो नेम अठारह, यानी कि सन की उम्र कितनी है अठारह साल, सॉरी अठारह नहीं, दो तीन दो नेम अठारह आया था तो दो, सन की उम्र कितनी हो गई नौ साल, ठीक है। अब सन की उम्र हो गई, उनकी आयु में अनुपात ज्ञात करना है, ठीक है, उनकी आयु में अनुपात ज्ञात करना है तो फादर और सन अपॉन सन करना। अगर फादर हमारा जो है, ये इसका लड़का जो है नौ साल का है, चलिए पहले इन सबको हटा लीजिए, ठीक। लड़का जो है कितने साल का है, नौ साल का है, ठीक। तो समीकरण क्या था, p माइनस का four s equal to three था। अब इसमें s की जगह पे नौ रख दीजिए, p माइनस नौ फोर गुणे नौ बराबर तीन, तो p माइनस नौ चौक छत्तीस बराबर तीन। अब देखो p बराबर तीन प्लस छत्तीस यानी कि कितना आ जाएगा उनतालीस, ठीक, इतना मिल गया। तो उसने क्या कहा था, उनकी आयु का अनुपात, तो उनकी आयु का अनुपात यानी कि पिताजी को ऊपर लड़के को नीचे, तीन तिया नौ, तेरह तिया उनतालीस, तेरह बटे तीन। तो देखिए तेरह बटे चार आ रहा है इसमें तो, अरे देखिए एक गलती तो यही कर दी थी कि यहाँ पे माइनस का तीन आया था और हम लोगों ने माइनस का तीन नहीं लिखा था, तो ये माइनस का तीन छत्तीस में से तीन जाएगा तो ये तैंतीस बचेगा। कितना बचेगा, तो तैंतीस बटे में नौ हो जाएगा, तो तीन तिया नौ, तीन ग्यारह, ग्यारह बटे तीन आएगा आंसर, ठीक है, ये ग्यारह बटे तीन आंसर सही हो जाएगा। ये देखिए सवाल मैंने अभी कुछ ही देर पहले जब ये पीडीएफ बन के आई है मेरे पास तब मैंने इस सवाल को लगाया है, इसलिए अभी जब ये आंसर गलत आया तब मुझे देखना पड़ गया कि क्या मैंने कैसे लगाया था, ठीक है। चलिए भाई, चलिए आगे वाला सवाल देखते हैं। कुछ धन दो वर्षों में साधारण ब्याज की दर से इतना हो जाता है और पाँच वर्षों में इतना हो जाता है।
ठीक है, तो धन कितना होगा, तो पहले तो यहाँ पे देखिए पाँच वर्ष और दो वर्ष का दे रखा है, तो हम लोग यहाँ से तीन वर्ष का निकल आएगा, निकल आएगा, ठीक। तो देखो तीन वर्ष का कितना हो जाएगा, देखो पाँच वर्ष का, ये पाँच वर्ष फाइव ईयर कितना है टू सिक्स डबल जीरो, और ये टू ईयर का कितना है टू टू फोर जीरो, तो ये घटा देंगे सीधे सीधे, ये बच जाएगा थ्री वाई जीरो, दस में से चार गया छः, पाँच में से दो गया तीन, तो यानी कि तीन साल का ब्याज है तीन तीन सौ साठ रुपये। तो एक साल का कितना आ जाएगा, तीन एक कम तीन दूनी छः जीरो, एक साल का ब्याज हमको एक सौ बीस रुपया मिल गया। अब हमारे पास दो साल का ब्याज कितना था इतना, तो दो साल का ब्याज कितना हो जाएगा बारह दूनी चौबीस, दो सौ चालीस, तो दो सौ चालीस ये दो साल का ब्याज हो गया। कितने साल का, ये दो साल का, ठीक है। धन कितना था, जब इसमें दो साल का ब्याज जुड़ा हुआ है तो इसमें से दो साल हटा दीजिए, कितना बचेगा दो सौ चालीस हटा दीजिए, दो हज़ार रुपये बचेगा, तो दो हज़ार इसका आंसर हो जाएगा। देखिए इस सवाल में तो कुछ नहीं था, ये तो अगर देखा जाए तो अगर जो एर्थ क्लास का बच्चा होता है अगर उसको आप दीजिए तो ये क्वेश्चन सॉल्व कर देगा। चलिए, यदि एक विद्यालय में विद्यार्थियों में से सत्तर परसेंट लड़के हैं तथा पाँच सौ चार लड़कियां हैं। अब एक बात बताइए कितने होंगे टोटल, सौ लोग होंगे भाई, सौ परसेंट होगा टोटल, उसमें से सत्तर परसेंट निकल गए, बचे कितने तीस परसेंट। ये तीस परसेंट जो क्या हैं, ये लड़कियां दे रखी हैं, तो यानी कि एक परसेंट बराबर कितना हो जाएगा पाँच सौ चालीस बटे में तीस, तो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट बराबर कितना हो जाएगा, तो यहाँ भी हंड्रेड से मल्टीप्लाई, तो जीरो जीरो अठारह तीन चौवन, अठारह का सौ से गुणा अठारह सौ, हम्म अच्छा अठारह सौ, ठीक है। तो अब हमारे पास ये अठारह सौ आ गए, तो अब देखिए अभी तो ये लड़कियां आए हैं ना, टोटल ये टोटल बच्चे आए हैं, कितने आए हैं टोटल अठारह सौ, अठारह सौ का सत्तर परसेंट आप निकालिए, सत्तर परसेंट लड़के थे, जीरो जीरो चला गया, अठारह सत्ते एक सौ छब्बीस होता है और जीरो, ये होना चाहिए आंसर आपका। अरे चलिए पूरा सवाल ही गलत हो गया, क्या बताया जाए। चलिए देखिए पूरा सवाल ये ऐसे गलत हो गया कि यहाँ पे हमको क्या क्या दे रखा है, ये ध्यान देने वाली बात थी। यहाँ पे दे रखा है कि सत्तर परसेंट लड़कियाँ तीस परसेंट लड़कियाँ, तो तीस परसेंट बराबर कितना दे रखा है पाँच सौ चार दे रखा है, मैंने पिछले बार पाँच सौ चालीस लिख दिया था। तो एक परसेंट बराबर पाँच सौ चार बटे में तीस, सौ परसेंट बनाना है तो सौ से गुणा, ये जीरो जीरो, तो <clears throat> देखिए पाँच तीन इक्कम तीन बचा दो, तीन चार अठारह, फिर बचेगा दो, तीन अठे चौबीस, तो सोलह सौ अस्सी, सोलह सौ अस्सी हमको टोटल बच्चे मिले हैं। टोटल बच्चे का सत्तर परसेंट हमको निकालना है, लड़के हैं, तो देखिए ये जीरो जीरो कट गए, सात सात अठे छप्पन, पाँच हासिल, सो सात छः बयालीस और बयालीस और पाँच सैंतालीस, चार हासिल, सात इक्कम सात, सात चार ग्यारह, तो ग्यारह सौ छिहत्तर इसका आंसर सही होगा, ठीक है।
ग्यारह सौ छिहत्तर। चलिए ग्यारह सौ छिहत्तर ये लीजिए आंसर हो गया। किसी संख्या का बीस पर दो सौ परसेंट नब्बे है, तो पहले तो यहीं से संख्या बना लीजिए किसी संख्या का, तो x का दो सौ बटे सौ बराबर नब्बे है, तो यानी कि इसका कितना हो जाएगा पैंतालीस। तो x बराबर हमको कितना मिल गया पैंतालीस। तो अस्सी परसेंट, अस्सी परसेंट क्या याद रखिएगा संख्या पैंतालीस है, तो पैंतालीस जो संख्या निकाली है हम लोगों ने उस पैंतालीस का उसने पूछा अस्सी परसेंट कितना होगा, तो पैंतालीस का पैंतालीस का अस्सी बटे में सौ, बीस चक्कू बीस पच्चे पाँच इक्कम पाँच नेम नौ चौक छत्तीस, तो ये छत्तीस आंसर मिल गया। ठीक <clears throat> चलिए यहाँ पे लिखा हो चार गुणे पाँच, लिखा हो चार गुणे पाँच प्लस दो गुणे छः प्लस दस बटे दो। तो देखिए इसको, ये तो बहुत सिंपल सवाल है, चार गुणे पाँच प्लस दो प्लस गुणे में छः प्लस का दस बटे दो, तो दो इक्कम दो पचे दस हो गया। तो ये गुणा कर दीजिए यहाँ पे, पहले भाग कर लिया अब गुणा, चार पंचे बीस प्लस दो छंग बारह हो गया प्लस पाँच हो गया, बारह और बीस, ये बीस और बारह बत्तीस और बत्तीस पाँच सैंतीस, ये देखिए सैंतीस आंसर आपको सीधे सीधे सैंतीस आंसर मिल गया। ये तो बॉडमस का सवाल था। चलिए फिर देखिए, राधा के पास एक लाख रुपए थे, उसने एक बटे चार धनराशि मकान किराए पर, ठीक, तथा एक बटे पाँच धनराशि कपड़ों पर दे दी। अब देखिए <clears throat> अब उसके पास कितनी राशि बची, तो देखो एक हज़ार का एक बटे चार कितना हो जाएगा, ये पच्चीस हज़ार हो जाएगा। कितना हो जाएगा पच्चीस हज़ार, क्योंकि भाई एक चौथाई एक लाख का एक बटे चार कितना हो जाएगा, एक लाख को चार से भाग दीजिए पच्चीस हज़ार आ जाएगा। फिर उसने कहा एक बटे पाँच, तो एक लाख को जो है पाँच से भाग दे दीजिए एक बटे पाँच से, तो मिल जाएगा बीस हज़ार। तो यानी कि उसने कितने रुपए खर्च कर दिए थे, पच्चीस हज़ार और बीस हज़ार मिलके हो गए पैंतालीस हज़ार। तो अब उसके पास कितने बचे, तो एक लाख में से पैंतालीस हज़ार निकाल देंगे तो बचेंगे पचपन हज़ार। तो ये आंसर ये हो जाएगा। देखिए कुछ चीज़ें कैलकुलेशन जो है आपको थोड़ी सी तेज़ करनी पड़ेंगी, कुछ पहाड़े याद करने होंगे, कुछ कैलकुलेशंस करते करते अपने आप आ जाती हैं। ये कैलकुलेशन देखिए लिख के नहीं की जा सकती, आप इसको लिख के मत कीजिए क्योंकि लिख के करेंगे तो उससे आपका नुकसान है, टाइम खराब होगा। पांच प्रेक्षणों का औसत पैंतीस है। मैंने आपको बताया था जब औसत जो दे रखा हो, जितनी संख्याएं दे रखी हो तो उनका मल्टीप्लाई, तो पैंतीस पचे एक सौ पचहत्तर होता है, ठीक, पैंतीस पचे एक सौ पचहत्तर होता है। लेकिन बाद में यह ज्ञात हुआ कि पचपन को पैंतीस लिख दिया गया था, ठीक है। तो टोटल नंबर जो सभी संख्याओं का जोड़ था वो एक सौ पचहत्तर था, उसको जो है पचपन को गलती से पैंतीस पढ़ लिया गया था। क्या पढ़ लिया गया, तो पैंतीस पढ़ लिया गया था, यानी कि इसमें पैंतीस जुड़ा होगा, लेकिन हमको क्या जोड़ना था, पचपन। तो अब इसमें से पैंतीस घटा दीजिए, बचेगा यहाँ पे चालीस, चालीस और पचपन हो जाता है एक सौ पचानवे। अब एक सौ पचानवे को आप पाँच से भाग दे दीजिए तो पाँच एक कम पाँच शक्तियाँ पंद्रह, बचा चार, पाँच नौ पैंतालीस, देखिए उनतालीस आंसर आ गया। क्या कुछ दिक्कत हुई? कोई दिक्कत नहीं होगी भाई, देखिए दिक्कत बिल्कुल नहीं होगी, आप बस जुड़े रहिए। आपको जो है यहाँ पे क्या है, कैलकुलेशन के साथ साथ में आपको सब कुछ समझाया जाएगा, ठीक। चलिए पाँच बटे छः का प्रतिशत में बदलना है। अब देखो पाँच बटे छः को आपको जो प्रतिशत में बदलना है तो कुछ नहीं करना है। देखो प्रतिशत में बदलना है, सिंपल सी बात, आप उसको सौ से गुणा कर दीजिए, जो भी संख्या दे रखी है पाँच बटे छः दे रखी है, इसको सौ से गुणा कर दीजिए, तो ये कितना हो जाएगा पाँच सौ, और इसको छः से भाग दे दीजिए तो छः अठे अड़तालीस बचेगा दो, छः तिया अठारह। अब आप कितने बार भी भाग दे लीजिए, ये दशमलव के बाद इतना ही मिलता रहेगा। तो हम ये कह सकते हैं कि तिरासी सही दो बटे छः मिलना चाहिए। कितना? तिरासी सही दो बटे छः, तो दो इक्कम दो और दो तिया छः, तो यानी कि तिरासी सही एक बटा तीन आंसर मिलना चाहिए। तो इसमें तिरासी दे रखा है, आगे देखते हैं शायद आगे इसका आंसर दे रखा होगा यही। अच्छा चलिए यहाँ पे देखिए ऑप्शन में मिस्टेक हो गई है, ठीक है, वो छप नहीं पाया है, प्रिंट जो है नहीं हो पाया है। यहाँ पे देखिए ये चौथा ऑप्शन लिखा हुआ है, ठीक, चौथा ऑप्शन में आपको तिरासी सही, देखिए ये सही के लिए आगे निशान तो लगा है लेकिन वो लिख नहीं पाए हैं। आंसर आपका क्या आएगा तिरासी, सॉरी यहाँ पे रहने दीजिए, आगे लिख देते हैं यहाँ पे। आंसर क्या आएगा तिरासी सही एक बटे तीन प्रतिशत, ठीक, ये आंसर आ जाएगा। चलिए एक संख्या का दो बटे पाँचवा भाग, संख्या का दो बटे पाँचवा भाग <clears throat> संख्या के एक तिहाई से दो बड़ा है, तो संख्या के एक संख्या का एक तिहाई से दो बड़ा है, तो ये लीजिए दो बराबर, क्योंकि दोनों का अंतर उसने कहा दो है, एक संख्या का दो बटे पाँच और उसी संख्या का जो है एक बटे तीन, दोनों को आपस में घटा देते हैं तो हमको दो मिल जाता है। तो देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ऊपर दो एक्स बटे पाँच, सॉरी यहाँ पे प्लस नहीं माइनस आएगा, और एक्स बटे तीन इक्वल टू टू आया। एलसीएम ले लेंगे, एलसीएम आ जाएगा पंद्रह, पाँच तिया पंद्रह। देखिए इससे नीचे वाले से नीचे वाले को भाग दीजिए, जो आंसर मिलता है उससे ऊपर वाले का सिर्फ गुणा कर देना है। तो कितना मिला, पाँच तिया पंद्रह, तीन की गुणा दो से तो छः दूनी तीन दूनी छः एक्स हो जाएगा, ये माइनस, ठीक। यहाँ पे अब तीन पचे पंद्रह, तो देखिए पाँच एक्स हो जाएगा बराबर दो, तो छः में से पाँच जाएगा, बचेगा एक्स, एक्स बटे पंद्रह आ जाएगा इक्वल टू टू। जो यहाँ पे लिखा है बटे में उधर जाएगा तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा, तो एक्स की गुणा एक्स बराबर पंद्रह गुणे दो आ जाएगा, तो पंद्रह दूनी तीस, ये आपको आंसर मिल जाएगा। चलिए भाई ये भी क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। आज का सेट पेपर थोड़ा सा कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा टफ लेवल का नहीं है। एक शर्ट में सूती व ऊनी कपड़ों के तीन बटे चार के अनुपात में है तथा शर्ट का भार 140 ग्राम है, सूती भार सूती भाग का भार है। देखो शर्ट में सूती व ऊनी कपड़ों के भाग तीन ब चार के अनुपात में है, तो देखो ऐसे लिख लीजिए, ये सूती सूती के लिए सा बना लिया और ऊनी के लिए ऊ बना लिया। कितने हैं, तीन और चार के अनुपात में है। तथा शर्ट का भार 140 ग्राम है। सूती भाग का जो है, सूती भाग का भार बताना। तो देखो ये दोनों जो हैं, इन दोनों को ही तो मिला के ये भार बना होगा। तो ये x के साथ इनको लिख लीजिए, जब भी अनुपात में हो तो उनको x के साथ में लिख लीजिए। तो थ्री एक्स प्लस चार एक्स इक्वल टू एक सौ चालीस ग्राम, तो तीन और चार सात एक्स हो जाएगा, ठीक, और सात से एक सौ चालीस ग्राम हो जाएगा, तो x बराबर कितना हो जाएगा, 140 बटे में 70, 70 दूना कितना हो जाएगा यानी कि 20। तो x बराबर हमको 20 मिल गया। और उसने पूछा किसका था, सूती, सूती ऊपर कितना था तीन, तो 20 तिया कितना होता है 60। तो देखिए लीजिए 60 आंसर मिल गया आपको। चलिए भाई आगे देखिए, दो गोलों के सतह का क्षेत्रफल, दो गोलों के सतह का क्षेत्रफल एक और चार के अनुपात में है। दो घनफलों के अनुपात, तो उनके घनफलों का अनुपात यानी कि उनके घनों का अनुपात बताना था कि कितना होगा। चलिए भाई कोई दिक्कत नहीं, बहुत सरल सवाल है ये। ठीक है, ये सवाल सरल तभी है जब आपको इसके फार्मूले पता हो। सतह क्षेत्रफल मतलब उसका सरफेस एरिया पूछा जा रहा है, ठीक। तो क्या होता है गोले का यानी कि स्क्वायर का क्या हो जाता है, फोर पाई आर स्क्वायर. ये आर वन को हो गया क्योंकि अनुपात पूछा है, और इधर से फोर पाई are to का square equal to one upon four दे रखा है। देखिए फोर से फोर, पाई से पाई चला गया, तो ये कितना मिल गया वन, ऐसे कह सकते हैं आर वन अपॉन में are to का whole square equal to one upon four. तो जब स्क्वायर हटेगा तो उधर अंडर रूट लग जाएगा, तो वन अपॉन फोर आ जाएगा, जब अंडर रूट हटाएंगे तो वन अपॉन टू हमको ये मिल जाएगा, ठीक है। तो यानी कि त्रिज्या हमको आर वन कितनी मिली, वन मिली, और are to कितनी मिल गई, दो मिल गई। चलिए भाई इसको सॉल्व करते हैं आगे। अब देखिए त्रिज्याएं पता चल गई तो आयतन निकालने में कोई समस्या नहीं आएगी, ठीक। आर वन बराबर हमको वन मिला था और are to बराबर हमको टू मिला था। देखिए आयतन का अनुपात पूछा है तो चार बटे तीन पाई आर वन का क्यूब बटे में चार बटे तीन पाई are to का क्यूब, चार बटे तीन, चार बटे तीन, पाई पाई कट गया। आर वन कितना था वन, वन का क्यूब बटे में दो कित, उसका are to कितना था टू था, टू का क्यूब, तो वन का क्यूब वन मिलेगा और टू का क्यूब कितना मिलेगा एट मिलेगा, तो वन अपॉन एट इसका आंसर हो जाएगा, यानी कि वन रेशियो एट इसका आंसर हो जाएगा। चलिए भाई देखिए ये कितना हो जाएगा, वन रेशियो एट इसका आंसर हो गया। फिर यदि चौंसठ की पावर दो और छत्तीस की पावर दो बराबर बीस है तो x इधर लिखा है बीस गुणे x है, तो x की वैल्यू बतानी थी। तो देखो ये लिखा है ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर क्या होता है, एक ब्रैकेट में a plus B और एक ब्रैकेट में a minus का b is equal to कितना दे रखा है, बीस गुणे में x दे रखा है हमको, ठीक, इतना दे रखा है। तो देखो चौंसठ और छत्तीस मिल के ये सौ बना देते हैं, और ये ब्रैकेट का कितना बचेगा, चौदह में से छः गया आठ बचेगा, पाँच में से तीन गया दो, is equal to बीस गुणे एक्स, तो बीस इक्कम बीस पंचे बचेगा, तो अट्ठाईस पंचे एक सौ चालीस होता है, इक्वल टू ये एक्स। तो देखिए एक्स बराबर एक सौ चालीस मिल गया, ये आंसर ले लीजिए। ठीक, क्या देखिए कुछ भी कठिन लगा? नहीं। क्यों नहीं लगेगा? अरे भाई क्योंकि जब आपको फार्मूले पता होंगे, आपको शॉर्ट ट्रिक्स पता होंगी, आपको कैलकुलेशन करना आना पता होगा, कभी भी सवाल कठिन लग ही नहीं सकते हैं। यदि एक गोले का आयतन तथा पृष्ठीय क्षेत्रफल संख्यात्मक रूप से समान है तो उसकी त्रिज्या, देखो उसने क्या कहा, गोले का आयतन, तो गोले का आयतन कितना होता है, यानी कि स्फीयर का volume four ratio three pi r cube, और उसने क्या कहा है, तथा पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब एक चीज आप ये बताइए, अभी हम लोगों ने पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र लगाया था, क्या लगाया था, यानी कि सरफेस एरिया का फोर पाई आर स्क्वायर, यही तो होता है। अब चीज देख लीजिए, देखो चार से चार चला गया, पाई से पाई चला गया, ठीक, यहाँ पे आर स्क्वायर है और यहाँ पे आर क्यूब है, कट गया, आर और आर बचेगा, मतलब इधर से तो आर पूरा चला जाएगा, इधर आर बचेगा। तो अब देखो इधर अपॉन में थ्री था, इधर तो सब कुछ कट गया, इधर कितना बचा था, आर बटे तीन इक्वल टू वन बचा, तो आर बराबर तीन मिल गया हमको, कितना मिल गया तीन, तो इसकी त्रिज्या कितनी मिल गई तीन, ये लीजिए तीन आंसर आ गया। भाई क्या कुछ भी कठिन है? नहीं। क्यों? क्योंकि मेंसुरेशन में सब कुछ लगता है, किस पे? मेंसुरेशन में भाई सब कुछ लगता है हमारा सूत्रों पे, तो भाई सूत्र याद होने बहुत जरूरी हैं मेंसुरेशन के। एक व्यक्ति अपने मित्र को 10% हानि पर एक कार बेचता है, यदि मित्र इसे 20% पर, अच्छा ये तो वही क्वेश्चन हो गया अभी आपका, हम लोगों ने लगाया तो था, ये 50 नंबर बिल्कुल इसका सही आंसर आया था। ये देखिए क्वेश्चन रिपीटेड आ गया है यहाँ पे, ठीक है। चलिए, एक वृत्त का क्षेत्रफल दे रखा है इत, इतने सेंटीमीटर, इसकी परिधि बतानी। तो पहले तो वृत्त का क्षेत्रफल पता होना चाहिए कितना होता है। वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, ठीक, क्या होता है पाई आर स्क्वायर. अब जब पाई आर स्क्वायर होता है, ठीक, तो अब ये कितना दे रखा है 38.5 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक। पाई की वैल्यू 22/7, आर की वैल्यू हमको पता नहीं है, आर स्क्वायर ऐसे रखिए, 38.5 को हम लोग दशमलव हटा देंगे, यहाँ पे कितने के बाद दशमलव था, एक संख्या के बाद, तो नीचे एक जीरो बढ़ गया ये, ठीक। अब देखिए ऊपर 22 है, ये किसी से भी डिवाइड नहीं होगा, किससे, 11 से डिवाइड हो जाएगा। 11 दूनी और 11 तिया 33 और 5 बचेगा, 11 पचे 55। ठीक, तो अब देखिए हमको कितना मिला, 35 बटे में 10 is equal to two upon seven R का स्क्वायर। तो पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच दूनी दस। तो अब देखो आर इधर कितना था, आर स्क्वायर बराबर हमको कितना मिल गया, ये सात बटे दो। ठीक, अब जो चीज़ इधर गुणे में उधर चली जाएगी, जो ऐसे करके, तो देखो आर स्क्वायर बराबर हमको कितना मिलेगा, सात का गुणा सात से तो उनचास मिल गया, और दो का गुणा दो से तो बटे में चार मिल गया। तो इधर स्क्वायर है, इधर जाएगा तो आर बराबर ये अंडर रूट लग जाएगा, उनचास बटे में चार हो जाएगा। और जब इसका अंडर रूट हटाएंगे तो उनचास किसका अंडर रूट होता है भाई, तो उनचास अंडर रूट होता है हमारा सात का, और चार अंडर रूट किसका होता है, दो का, यानी कि किसका वर्गमूल होता है, तो ये तो आर बराबर सात बटे दो मिल गया हमको, इतना मिल गया। अब हमको क्या निकालना था, अब हमको निकालना है उसकी परिधि निकालना है। क्या निकालना है, परिधि निकालना है। अब अगर परिधि निकालना है तो परिधि का फार्मूला होता है टू पाई आर. ठीक, अब इसमें हम लोग वैल्यू रख देते हैं, दो गुणे बाईस बटे सात गुणे आर कितना था, सात बटे दो, सात से सात चला गया, दो से दो चला गया, कितना बच गया भाई, ये देखो बाईस बच गया। ये लो भाई, क्या कुछ भी कठिन लगा? नहीं। क्यों? क्योंकि भाई हमको तो फार्मूले आते थे। ठीक, अब अगर फार्मूले आते हैं तो भाई सवाल भी लग जाएगा। चलिए, एक डिनर सेट छः सौ अड़तालीस रुपये में बेचने पर एक आदमी को लागत मूल्य का एक बटे नौ नुकसान होता है। ठीक, यदि वह 810 में बेचता है तो उसे कितने प्रतिशत का लाभ या हानि होगा। पहले तो यहाँ से सीधी सिंपल सी बात है कि ये जो वैल्यू दे रखी है छः सौ अड़तालीस रुपये में बेचने पर, कितने, छः सौ अड़तालीस रुपये में बेचने पर एक आदमी को लागत मूल्य का एक बटे नौ नुकसान होता है। ठीक, यानी कि इसमें जो है एक बटे नौ जो है वो ये कह सकते हैं कि उसको नुकसान हो रहा है, तो x का एक बटे नौ जो नुकसान करेगा, ठीक है, एक x माइनस एक्स का एक बटे नौ ऐसे कर सकते हैं। ठीक है, तो वो कितने के बराबर है, वो हमारा 648 के बराबर है। किसके बराबर है, 648 के बराबर है। ठीक, तो देखो x माइनस एक्स बटे नौ बराबर किसके, अड़तालीस, छः सौ अड़तालीस के बराबर है। ठीक है, तो यहाँ से x को कॉमन कर लीजिए, कितना मिलेगा, one minus one upon nine equal to छः सौ अड़तालीस। अब यहाँ से नौ एलसीएम लेके जो हम सॉल्व करेंगे तो ऊपर मिलेगा आठ बटे नौ, क्योंकि नौ इक्कम नौ, नौ में से एक चला जाएगा, आठ बचेगा, equal to x equal to छः सौ अड़तालीस। ठीक, छः सौ अड़तालीस इतना आंसर हमको अभी मिल रहा है। यहाँ से हमको x की वैल्यू बिल्कुल एग्जैक्टली पता चल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब देखो जो इधर गुणे भाग में है वो इधर जाके गुणे में पहुंच जाएगा, तो छः सौ चालीस गुणे में नौ और बटे में आठ आ जाएगा बराबर किसके, एक्स के। तो आठ अठे चौंसठ, आठ इक्कम आठ, नौ की गुणा इक्यासी से करते हैं तो सात सौ उनतीस मिल जाता है। ठीक, अब हमको ये पता चल गया कि सात सौ उनतीस रुपए की चीज थी, लेकिन उसने जो है बेची छः सौ अड़तालीस में थी। ठीक, अब उसने क्या कहा था कि अगर वो आठ सौ दस में बेचता तब हमको इसको कितना प्रॉफिट होता। तो आठ सौ दस सात सौ उनतीस में से घटा दीजिए तो दस में से नौ गया एक, दस में से दो गया आठ, इक्यासी रुपये बचता है। कितना, इक्यासी। और इक्यासी से क्या करना है, क्योंकि सात सौ उनतीस पे पता करना था कि उसको लाभ हुआ या हानि, कितने लाभ हुआ था, तो सात सौ उनतीस गुणे में सौ, तो नौ ने इक्यासी, नौ का इक्यासी, तो नौ इक्कम नौ, इक्यासी नेमा, तो यानी कि कितना मिल गया सौ बटे में नौ। तो नौ से इसको भाग देंगे, ग्यारह नेमा निन्यानवे और एक सौ बटे में परसेंट। ये लीजिए ग्यारह सही एक बटे नौ परसेंट का उसको लाभ हो जाता है। तो ये तीसरे ऑप्शन में दे रहे हैं, बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आगे देखिए भाई, फिर दिया हुआ है किसी एक घन का संपूर्ण पृष्ठ जो है कितना है, संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल सत्रह चौंतीस सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो इसका आयतन कितना होगा। अब देखो किसी घन, घन का संपूर्ण पृष्ठ, देखो घन क्या होता है, एक सेकंड आपको दिखाते हैं घन क्या होता है। ये होता है घन, ठीक है। अब इस घन का संपूर्ण पृष्ठ, तो इसमें कितने पृष्ठ होते हैं, छह, और एक पृष्ठ की भुज जो अगर भुजा पूछी जाएगी, साइड पूछी जाएगी तो ए होती है, तो इसका पृष्ठ संपूर्ण पृष्ठ कितना हो जाता है, एक सेकंड रुकिएगा, इसका संपूर्ण पृष्ठ कितना हो जाएगा, छह इसके पृष्ठ होते हैं, और उसका एक पृष्ठ का क्षेत्रफल कितना होता है, ए स्क्वायर। तो इसका ये हो गया संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल कितना दे रखा है, सत्रह सौ चौंतीस, ठीक। अब सत्रह सौ चौंतीस को पहले तो आप छः से भाग दे दीजिए, तो छः दूनी बारह, बचेगा पाँच, तो छः अठे अड़तालीस, फिर अड़तालीस पाँच और चौवन हो जाएगा, छः नेम चौवन, टू एट्टी नाइन आ गया। किसके बराबर, ये ए के बराबर टू एट्टी नाइन आ गया, ए स्क्वायर के बराबर, ठीक है। ए स्क्वायर बराबर हमको कितना मिलेगा, टू एट्टी नाइन। तो ये लीजिए ए बराबर कितना हो जाएगा, अंडर रूट के अंदर टू एट्टी नाइन। टू एट्टी नाइन का वर्गमूल क्या होता है, किसका वर्गमूल ये होता है, ये सत्रह का, तो यानी कि ए बराबर सत्रह सेंटीमीटर मिल गया। तो इसका आयतन बताना था, तो आयतन कितना हो जाता है, सत्रह सेंटीमीटर गुणे सत्रह सेंटीमीटर गुणे सत्रह सेंटीमीटर, तो ये उनचास तेरह हो जाता है। कितना हो जाता है, सत्रह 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 का मल्टीप्लाई जो हो जाता है वो कितना हो जाता है, वो उनचास तेरह हो जाता है।
कितना हो जाएगा उनचास तेरह। ये क्यूब होता है, क्यूब आप याद रखिएगा तो आपको बहुत आसानी से याद हो जाएंगे। अगर नहीं आपको याद है तो देखिए फिर इसको क्यूब को आपको सत्रह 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 को तीन बार लिख के आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, है? फिर देखिए थोड़ी सी समस्या तो आएगी ही, तभी कहते हैं कुछ चीज़ें याद कर लीजिए। बीस तक तो आपको वर्गमूल याद ही होनी चाहिए और कम से कम बीस तक तो आपको घनमूल भी याद होने चाहिए, यानी कि स्क्वायर एंड क्यूब रूट याद होने चाहिए। भाग के प्रश्न में भाजक भागफल का चार गुना तथा शेष का पांच गुना है। भाग के प्रश्न में, एक सेकंड थोड़ा सा बड़ा कर लें इसको, चलिए, भाग के प्रश्न में भाजक भागफल का चार गुना होना चाहिए तथा शेषफल का पांच गुना है, तो यदि शेष सोलह हो तो भाज्य कितना होगा, शेष का पांच गुना। ठीक है, तो शेषफल तो हमको दे रखा है, अगर शेषफल हमको दे रखा है तो यहाँ से लगभग तो क्वेश्चन तो हमारा सही हो जाना चाहिए। देखिए भाई <clears throat> भाजक जो है शेषफल का कितना है, पांच गुना, तो दीजिए भाजक बराबर कितना हो जाएगा, शेषफल का पांच गुना था, शेष कितना था पांच और उसका पांच गुना तो कितना हो गया अस्सी। ठीक है, अस्सी हो गया। फिर उसने क्या कहा था, भागफल का चार गुना है, तो यानी कि भागफल, भागफल वो मिलता है जब हम किसी संख्या को किसी संख्या से भाग देते हैं तो जो आंसर मिलता है उसको भागफल कहते हैं। तो यानी कि भागफल का चार गुना होगा तो भागफल बराबर अस्सी बटे में चार कर दीजिए तो ये बीस मिल गया। ठीक है, तो अब देखो, अब यहाँ से हम लोग सारी चीज़ें हटाते हैं और लिखते हैं। देखो भाजक कितना मिला अस्सी, भागफल कितना मिला, मिला बीस <clears throat> और उसके बाद में शेषफल कितना था, शेषफल था सोलह। तो अब हमको इसका आंसर बताना था, तो क्या होता है भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल, ये इसका फॉर्मूला होता है। देखो इन दोनों की गुणा कर दो, इसको इसमें जोड़ दो, तो अस्सी दूना होता है एक सौ साठ और एक सौ साठ में एक जीरो लग जाएगा तो सोलह सौ, सोलह सौ में सोलह और जुड़ जाएगा, कितना आ जाएगा सोलह सौ सोलह, ये इसका आंसर हो जाएगा। चलिए भाई देखिए सोलह सौ सोलह किस में दे रखा है, ये देखिए ऑप्शन बी में दे रखा है, सही हो जाएगा, बिल्कुल सही। चलिए चौंतीस नंबर देखिए, यदि किसी वर्ग का परिमाप किसी वृत्त की परिधि के बराबर है, यदि किसी वर्ग का परिमाप किसी वृत्त की परिधि के बराबर है, तो देखो वर्ग का परिमाप क्या होता है, वर्ग क्या होता है, तो देखो वर्ग का परिमाप हो जाएगा फोर ए स्क्वायर। ठीक है, किसी वृत्त की परिधि क्या होती है, टू पाई आर स्क्वायर होता है के बराबर है। यदि वृत्त का क्षेत्रफल हमको इतना दे रखा है छह सौ सोलह, तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है पाई आर स्क्वायर बराबर छह सौ सोलह दे रखा है हमको।
ठीक है, सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक, अब देखिए यहाँ पे हमको क्या पता है, पाई की वैल्यू बाईस बटे सात होती है, into R square equal to छः सौ सोलह सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह पचे पचपन और ग्यारह छंगा छाछठ, दो इक्कम दो, दो अट्ठाईस दूना छप्पन, और अट्ठाईस सत्ते कितना होता है, सात अट्ठे छप्पन के छः, हासिल लगा पाँच, सात दूनी चौदह, पाँच उन्नीस। तो ये देखिए एक सौ छियानवे सेंटीमीटर स्क्वायर, ये किसके बराबर मिल गया, ये आर के बराबर मिल गया। ठीक है, तो आर स्क्वायर बराबर एक सौ छियानवे सेंटीमीटर स्क्वायर मिला, तो आर बराबर क्या हो जाएगा, अंडर रूट के अंदर एक सौ छियानवे सेंटीमीटर। एक सौ छियानवे किसका वर्गमूल होता है, तो चौदह का, तो चौदह सेंटीमीटर, यानी कि आर बराबर हमको कितना मिल गया, चौदह सेंटीमीटर। तो अब यहाँ पे हम लोग पुट कर देंगे आके, इस वाले फार्मूले में आके पूरी आर की वैल्यू पुट कर देंगे। ये लीजिए भाई, तो two into twenty two upon seven into कितना मिला था, चौदह सेंटीमीटर। तो देखो सात इक्कम सात, सात दूनी चौदह, क्योंकि चौदह दो बार लिखा जाना था तो चौदह। ठीक, तो देखिए चौदह और बाईस दूना चवालीस और चौदह दूनी अट्ठाईस, तो अट्ठाईस से आप गुणा कर दीजिए, तो आठ चक्कू बत्तीस तीन, आठ चक्कू बत्तीस और तीन पैंतीस, चार दूना आठ, चार दूना आठ, तो जोड़ लीजिए दो, आठ पाँच तेरह तीन, हासिल लगा एक, आठ तीन ग्यारह और एक बारह, बारह सौ बत्तीस मिला। और क्योंकि हमको वर्ग का क्षेत्रफल बताना था, तो वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा स्क्वायर, तो खाली हमको ए स्क्वायर की वैल्यू चाहिए, तो ए स्क्वायर की वैल्यू चाहिए के लिए चार से इधर डिवाइड कर दीजिए, क्योंकि चार को इधर इधर गुणे में था तो इधर आके भाग में आ जाएगा, तो चार इक्कम चार तिया बारह और चार अठे बत्तीस, ये हमको आंसर मिलना चाहिए। देखिए पूरे सवाल की ऐसी की तैसी हो गई, क्यों? क्योंकि फार्मूला गलत लिख लिया। चलिए भाई, फोर ए होता है वृत्त का वर्ग का परिमाप, और वृत्त की वृत्त की परिधि क्या होती है, टू पाई आर होता है। ठीक है, आर हमें कितना मिला था, two into twenty two upon seven, R कितना मिला था, चौदह सेंटीमीटर। ठीक, सात इक्कम सात दूनी चौदह, तो दो दूना चार और चार बाईस चक्कू अट्ठासी सेंटीमीटर मिला, किसके बराबर, चार ए के बराबर, तो चार इक्कम चार दूना आठ, चार दूना आठ, तो यानी कि ए बराबर हमको कितना मिल गया, बाईस सेंटीमीटर। अब वृत्त का वर्ग का क्या बताना था, तो वर्ग का क्षेत्रफल, वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, ए स्क्वायर, तो यानी कि 22 सेंटीमीटर इंटू 22 सेंटीमीटर, ये तो 22 मल्टीप्लाई 22 होता है 484, ये आंसर आ जाएगा। देखिए इतनी जरा सी मिस्टेक पे पूरा सवाल दोबारा लगाना पड़ा और ये देखिए सवाल गलत हो गया था।
ठीक, चलिए एक लास्ट सवाल बचा है, ये भी फिनिश करते हैं। एक गोलाकार लोहे की चादर से जिसकी एक गोलाकार लोहे की चादर से जिसकी त्रिज्या चार सेंटीमीटर है, तीन सेंटीमीटर त्रिज्या के एक गोल चादर काटकर निकाल ली जाती है, तो बची हुई चादर का क्षेत्रफल कितना होगा। देखो इस सवाल को लगाने का सबसे अच्छा तरीका यही है कि दोनों के क्षेत्रफल को आपस में माइनस कर दीजिए, सीधे सीधे आंसर आ जाएगा। देखिए एक गोले का लोहे की चादर जिसकी त्रिज्या इतनी थी, तो पहले बड़ा वाले गोले का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, पाई आर वन का स्क्वायर, और छोटे वाले का कितना हो जाएगा, पाई आर टू का स्क्वायर। ये दोनों आपस में घट जाएंगे, बड़े वाले में से छोटे वाले को घटा दीजिए, जो चीज़ निकाली गई है वो निकाल लीजिए, बचा हुआ अपने आप आ जाएगा। तो देखो यहाँ से पाई कॉमन कर लो, तो आर वन का स्क्वायर माइनस आर टू का स्क्वायर ये हो जाएगा। अब देखो पाई कॉमन रहेगा, तो देखो आर वन कितना था चार, चार का स्क्वायर माइनस यहाँ पे कितना था तीन, तीन का स्क्वायर, चार चक्कू सोलह, तीन तीन नौ, सोलह में से नौ गए तो बचता है नौ, सात बचता है, तो यानी कि पाई इंटू सेवन बचा। तो पाई की वैल्यू कितनी होती है twenty two upon seven equal to A multiply seven, तो सेवन बन जा, सेवन चला गया, कितना बचा ट्वेंटी टू। ठीक, तो बची हुई चादर का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा ट्वेंटी टू। देखिए यहाँ पे तो ट्वेंटी टू दे नहीं रखा, आगे वाले पे देखते हैं जी, बिल्कुल आगे वाले पे ये देखिए आपको ट्वेंटी टू लिखा हुआ है, ये लीजिए आपका ट्वेंटी टू आंसर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक, तो चलिए भाई दोस्तों आज की क्लास तो यहीं पे समाप्त हो गई है, और अगर आपको ये क्लास अच्छी लगे तो अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।